So welcome back. देखिए दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने कवर किया था एक्सेल शीट के अंदर वी Hlookup Function किस तरीके से काम करता है। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे Hlookup function किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से आप इसका यूज़ करके डाटा को फाइंड कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों मैं एक चीज़ आपको क्लियर बता दूं कि अगर आप इंटरव्यू में जा रहे हो जॉब के लिए, डाटा एंट्री की जॉब के लिए, तो ये चीज़ आपको आनी ही चाहिए। और मोस्टली केस में इंटरव्यू में ये चीज़ पूछी जाती है कि आपको एच लुकअप लगाना आता है कि नहीं आता, वी लुकअप लगाना आता है कि नहीं आता। ठीक है, वी लुकअप किस तरीके से काम करता है, कैसे लगाना है, इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को चेकआउट ज़रूर कर लेना। ठीक है, पहले आप देख लो एच लुकअप किस तरीके से यहाँ पर काम करता है। दोस्तों पहले आप समझ लो कि नाम से ही आप जान रहे होंगे कि एच लुकअप का मतलब होता है हॉरिजेंटल, एच का मतलब होता है हॉरिजेंटल। तो हॉरिजेंटल यानी कि रो, आपको किसी पर्टिकुलर रो का डाटा निकालना है या फिर कंप्लीट शीट में से रो के हिसाब से आपको डाटा निकालना है। ठीक है, वी लुकअप में क्या था, वर्टिकल डाटा आप निकालते थे, मतलब कि इस कॉलम का या फिर इस कॉलम का या फिर कंप्लीट शीट का पर कॉलम के हिसाब से। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे हम रो के हिसाब से। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों मैंने यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नेम सूरज, यहाँ पर कुछ डेट लिखी हुई है, आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर नेम है एम्प्लॉय का सूरज, ठीक है, और मुझे देखना है कि इसकी पोस्ट क्या है, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर पोस्ट, एंटर करूँगा तो देखिए इसकी पोस्ट आ गई है ऑपरेटर। ठीक है, अगर मुझे देखना है कि सूरज प्रेजेंट है कि एब्सेंट है, कितने दिन प्रेजेंट रहा है, तो मैं सिंपली लिख दूंगा प्रेजेंट, एंटर करूंगा तो देखिए पाँच दिन प्रेजेंट रहा है सूरज। ठीक है, सूरज दो अक्टूबर को आया था क्या, देख लेते हैं, एब्सेंट था। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से ये काम करता है। आपको मोटा मोटा समझ आ गया होगा कि भाई एच लुकअप किस तरीके से काम करता है। ठीक है, अब ये फॉर्मूला लगाना कैसे है ये बता देता हूँ आपको। यहाँ पर मैंने फॉर्मूला लगाया हुआ है, इसको मैं यहाँ से पहले हटा देता हूँ ताकि स्टार्टिंग से हम कर पाएँ। ठीक है, अब देखिए अगर मैं सर्च मारता हूँ तो अब कुछ भी रिजल्ट नहीं आएगा, नहीं आया दोस्तों। देखिए फॉर्मूला लगाने के लिए आपको सिंपली इक्वल टू दबाना है पहले, इसके बाद लिखना है एच एल लिखोगे तो एच लुकअप अपने आप आ जाएगा। इसके बाद सिंपली टैब बटन प्रेस करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आपको क्या चाहिए, तो मुझे चाहिए ये, इस सेल में मैं जो भी लिखूं मुझे उसका डाटा चाहिए, तो ये आपको सेलेक्ट करना होगा। मतलब जिसमें आप लिखोगे कि आपको चाहिए क्या, वो सेल आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो मुझे ये वाला चाहिए, जो भी मैं यहाँ लिखूं वो रिजल्ट में आ जाए, ठीक है। इसके बाद कॉमा, किसमें से चाहिए, मतलब कि ये वाला डाटा आपको किसमें से चाहिए, तो मुझे इस वाले सीट में से चाहिए, ठीक है। तो इस सीट को आपको सेलेक्ट करना होगा, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना, इसके बाद इसको पकड़ के कंप्लीट जहाँ तक आपकी सीट है वहाँ तक इसको ले जाना, ठीक है। इसके बाद फिर कॉमा, इसके बाद कौन सी रो है जिसमें से आपको डाटा चाहिए, मतलब कि आपको जैसे कि हमने नेम था हमारी पहली रो, ये पहला है, सेकंड ये है रविंदर, थर्ड राजपाल है, फोर्थ सूरज है और सिक्स्थ नारायण जी है, ठीक है। अब मान लो मुझे यहाँ पर फोर्थ सूरज वाला डाटा चाहिए, तो मैंने यहाँ पर चार लिख दिया सिंपली, यहाँ पर सिंपली लिख देंगे हम चार, ठीक है। अब इससे क्या होगा कि सिर्फ सूरज वाली लाइन का डाटा ही हमें मिलेगा, समझ रहे हो, ठीक है। इसके बाद फिर कॉमा, इसके बाद आपको सिंपली ज़ीरो पर प्रेस कर देना है। इससे क्या होगा, बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी। दोस्तों एग्जैक्ट वैल्यू का मतलब ये होता है कि आपको वही स्पेलिंग लिखनी पड़ेगी जो कि शीट में लिखी पड़ी है। अगर आप गलत स्पेलिंग लिखोगे तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ आगे चल कर भी। तो मैंने ज़ीरो लिख दिया, इसके बाद ब्रैकेट बंद, इसके बाद एंटर, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, हमें यहाँ पर सूरज का, क्योंकि हमने यही सेलेक्ट किया था अभी, फोर्थ रो हमने यहाँ पर सेलेक्ट की है, तो सूरज का हमें सारा डाटा मिल जाएगा, ठीक है। अब सूरज का मुझे देखना है डिपार्टमेंट, तो सिंपली लिखूंगा मैं डिपार्टमेंट, डिपार्ट, ठीक है, डिपार्ट और डॉट एंटर, तो देखिए निडल डिपार्ट आ गया, ठीक है दोस्तों। आ, सूरज की मैं देखूंगा पोस्ट, पोस्ट लिखूंगा तो एंटर करूंगा, देखिए ऑपरेटर पोस्ट आ गई, ठीक है दोस्तों। तो ये बेसिकली दोस्तों एक रो के लिए है, पर्टिकुलर रो के लिए है कि भाई चलो आप इस रो का डाटा देख रहे हो, ठीक है। अब दोस्तों आपको देखना है मान लो दूसरी रो का डाटा या फिर किसी और नाम को आपको सर्च करना है, जैसे कि मान लो आपको सर्च करना है राजपाल को, दूसरे एम्प्लॉय को आपको सर्च करना है, तो वहाँ पर दोस्तों ये काम नहीं करेगा। यहाँ पर देखो अभी भी ये ऑपरेटर है, जबकि जो राजपाल की पोस्ट है वो है मैनेजर की, ठीक है। अब इसको दोस्तों किस तरीके से आप इसमें फॉर्मूला लगाओगे तो बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, अगर आपको सभी नाम यहाँ पर सर्च करने हैं कि भाई कोई भी नाम डालूँ मैं वो आ जाए, तो सिंपली आपको यहाँ पर एक फॉर्मूला और ऐड करना पड़ेगा। दोस्तों थोड़ा सा ये एडवांस एडवांस लेवल है, वो पहले वाला सिंपल था, उसमें सिर्फ एक रो था, पर आपको दोनों ही आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जहाँ पर आपने रो सेलेक्ट की थी, जैसे कि हमने चौथा रो यहाँ पर सेलेक्ट किया था, इसको आपको हटा देना है सिंपली। इसके बाद आपको लिखना है match, M A T C H, ठीक है, मैच का फॉर्मूला है। इसके बाद टैब बटन दबाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि आपको डाटा किसका चाहिए, ठीक है। तो मुझे डाटा चाहिए इसका, मतलब जो नाम मैं यहाँ पे लिखूं उस नाम का डाटा यहाँ पे चाहिए, ठीक है। ये डाटा चाहिए, फिर कॉमा किसमें से चाहिए, तो इस वाली कॉलम में से डाटा चाहिए, तो मैं सिंपली इसको यहाँ पर सेट कर दूंगा, तो इस कॉलम का पूरा डाटा आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर कॉमा, इसके बाद ज़ीरो एग्जैक्ट वैल्यू के लिए, इसके बाद ब्रैकेट बंद और एंटर। ठीक है दोस्तों, ब्रैकेट बंद और एंटर कर दिया हमने। यहाँ पर देखिए अभी कुछ मिस्टेक है, देख लेते हैं एक सेकेंड। यहाँ पर नाम की मिस्टेक है, देखिए मैंने आपको बताया था कि आपने डाला है ज़ीरो तो एग्जैक्ट वैल्यू पर ही लेगा ये, मतलब कि बिल्कुल एग्जैक्ट आपको स्पेलिंग डालनी पड़ेगी, जैसे कि R A J P A L है तो हमें आर ए जे लिखना पड़ेगा, एंटर मारेंगे तो देखिए दोस्तों मैनेजर आ गया। ठीक है, अब अगर मैं देखता हूँ रविंदर की पोस्ट, रविंदर की पोस्ट, तो देखिए सुपरवाइजर आ गई। ठीक है, अगर मैं देखूँ रविंदर तीन अक्टूबर को प्रेजेंट था कि एब्सेंट था, तीन अक्टूबर को देखिए तो प्रेजेंट था ये। ठीक है, अगर मैं देखूँ यहाँ पर सूरज का, सिंपली एब्सेंट था। दोस्तों इस तरीके से ये अब कंप्लीट एक आपका जो एच लुकअप है वो काम कर रहा है। आप किसी भी नाम को सर्च कर सकते हो, किसी की भी पोस्ट सर्च कर सकते हो और जो भी डाटा आप सर्च करना चाहते हो वो सर्च कर सकते हो इस हिसाब से। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा। दोस्तों थोड़ा सा कठिन है ये वी लुकअप के मुकाबले, पर थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा और एक बार से नहीं आएगा दोस्तों, मैं जानता हूँ आप दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे, थोड़ी देर समझोगे इसको तो पक्का आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर भी अगर कुछ दिक्कत आ रही है आपको तो प्लीज़ कमेंट कर देना यार, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना यार, बहुत मेहनत लगी है इसमें। और इस वीडियो को दोस्तों यहीं ख़त्म करता हूँ। Thank you very much.